Good morning students, आज हम पढ़ेंगे चैप्टर 9 प्रोटेक्ट एनिमल, हमें जानवरों की रक्षा करनी चाहिए। So let's start reading. Children were playing in the garden, बच्चे बागीचे में खेल रहे थे। ऑल वर हैप्पी, वो बहुत खुश थे। They were chasing each other, और वो एक दूसरे का पीछा कर रहे थे। They were laughing with joy, और वो खुशी से हंस रहे थे। The garden was full of beautiful flower, और जो गार्डन था वो फूलों से, सुंदर फूलों से भरा हुआ था। Colourful butterfly were flying over them, उन पर रंग बिरंगी तितलियाँ उड़ रही थी। Chintu got attract towards the butterfly, और चिंटू नाम का एक लड़का था जो कि उन बटरफ्लाई की तरफ आकर्षित हो जाता है। He left the game and run behind the butterfly, और वो गेम को जो गेम खेल रहे थे उसको छोड़कर उस बटरफ्लाई के पीछे भागता है। It was fun to chasing the butterfly, और उसे उन, उनका पीछा करने में मज़ा आ रहा था। The they sat on the flower, और वो फूलों पे बैठ जाते। As Chintu reach there they flew quickly, और जैसे ही चिंटू वहाँ पहुँचता है वो तुरंत उड़ जाती है। Mona was watching Chintu running behind the butterfly, और मोना जो रहती है वो चिंटू को तितलियों का पीछा करते हुए देख रहती है और she was laughing and enjoying with them, और वो हंस रही थी और बहुत ही इंजॉय भी कर रही थी। Suddenly Chintu saw a small beautiful butterfly flying over the rose, और अचानक से देखता है चिंटू की एक छोटी सी सुंदर सी बटरफ्लाई वो रोज़ के पास उड़ रही है। ही रन बिहाइंड इट, और उसके पीछे जाता है। ही ट्राई टू कैच इट, और उसे पकड़ने की कोशिश करता है। As it sit on the rose Chintu quickly catch it, और जैसे ही तितली उस रोज़ पर बैठती वैसे ही चिंटू उसको पकड़ लेता है। The butterfly began fluttered in his hand, और जो बटरफ्लाई रहती है वो उसके हाथ में फड़फड़ाने लगती है। Chintu was feeling victorious to catch it, और उसे बहुत ही विजयी महसूस होता है। The colour of the butterfly began to leave the impression on Chintu hand, और जो बटरफ्लाई का कलर होता है वो चिंटू के हाथ पर लग जाता है। Chintu did not like it, और ये चिंटू को बिल्कुल पसंद नहीं आता। ही रब द बटरफ्लाई, और वो बटरफ्लाई को रब कर देता है, मतलब रगड़ देता है। The butterfly was so delicate that it's dead in his hand, और बटरफ्लाई जो रहती है वो उसके हाथ में ही मर जाती है। मोना रश टू चिंटू, और मोना दौड़ के आती है। Why did you kill the butterfly Chintu, Mona asked. Mona कहती है कि चिंटू तुमने बटरफ्लाई को क्यों मारा। You are so cruel, you kill it for no reason, she further say, और वो कहती है कि तुम बहुत ही निर्दयी हो, तुमने बिना कारण के इसे मारा है। She was leaving its colour on my finger. I did not like it so it rubbed it Chintu reply. और ये चिंटू रिप्लाई में बोलता है कि उसका जो कलर रहता है वो मेरी फिंगर पे लगने लगता है, जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आता, इसलिए मैं उसे रब कर देता हूँ। It may be fun for you but the butterfly lots lost its life. और ये तुम्हारे लिए खेल होगा, पर इससे तितली की जान चली गई। Why should you do that ask Chintu. और आस्क मोना। और मोना पूछती है कि तुमने ऐसा क्यों किया? It was not crying, other butterfly are not complaining, why do you bother ask Chintu. और चिंटू उससे पूछता है कि ना ही वो रो रही है और ना ही और बटरफ्लाई कोई शिकायत कर रही है, कंप्लेन कर रही है, तो तुम्हें क्या चिंता है, ये क्या हुआ है, तुम ऐसा क्यों कह रही हो? Because I feel pity for butterfly. और मुझे तितलियों पर दया आ रही दे these were sorry these butterfly are small and weak creature. और ये जो बटरफ्लाई हैं ये छोटी और कमज़ोर जीव है। They are living creature like us, ये हमारी तरह जीवित प्राणी है। They also get hurt when we tease them और बी क्रूअल विद देम। और इन्हें भी दर्द होता है, तकलीफ होती है जब इन पकड़ते हैं या निर्दयी जैसा व्यवहार इनके साथ करते हैं। How you feel if anyone hit you by a stone और रब इट लाइक एनीथिंग। और तुम्हें कैसा लगेगा अगर कोई तुम्हें पत्थर से मारे या तुम्हें भी कोई कैसे भी रब करे तो तुम्हें कैसा लगेगा? इसी तरीके से रब करे तो तुम्हें कैसा लगेगा? ये मोना बोलती है चिंटू से। चिंटू थॉट अ वाइल, और चिंटू जो रहता है वो कुछ टाइम के लिए सोचता है। Then he realised and said, और उसे तब एहसास होता है, you are right Mona, I should not harm anyone because I am big and strong. और तुम सही कह रही हो मोना, हमें किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए क्योंकि मैं बड़ा और मजबूत हूँ। We should not harm anyone और किल फॉर नो रीज़न। और मुझे किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए या बिना किसी कारण के किसी को मारना नहीं चाहिए। I promise I will do not this again. Mona was happy to hear it. और वो उससे वादा करता है कि मैं आगे से ऐसा कभी नहीं करूँगा। और ये सुनकर मोना खुश हो जाती है। Thank you students.